दोस्तों, आज की video में आपको बताने वाला हूं कि आपको uan number kis तरह से activate करना है, कौन कौन सी चीज़ें आपको चाहिए होती है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और किस तरह से आप अपनी केवाईसी को कंप्लीट कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको गूगल को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आकर आपको uan login लिखना है। आप मोबाइल या डेस्कटॉप किसी से भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पर मोबाइल से कर रहा हूँ। और सबसे पहली वेबसाइट आती है uan employees provident fund, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और आगे का प्रोसेस करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको डेस्कटॉप मोड में कर लेना है अगर आप मोबाइल से एक्टिवेट करना चाहते हैं तो। और सबसे नीचे आ जाना है और नीचे आने पर आपको एक्टिवेट uan एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने मेन पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर हमें अपनी इन्फॉर्मेशन को फिल करना होगा। सबसे पहले आपको uan number लिखना होगा और उसके बाद आपको नाम, date of birth, mobile number और ईमेल आईडी, ये चार पांच चीज़ें आपको फिल करनी है। याद रहे कि आपको एंटर मेंबर आईडी ये सिलेक्ट होगा भी नहीं और आप यहाँ पे फिल भी नहीं कर सकते। तो आपको uan number और नीचे date of birth, mobile number, email ID, ये पांच चीज़ें आपको यहाँ पे फिल करनी है। और आपको बता दूं कि आपको मोबाइल नंबर वही फिल करना है जो आपका आधार कार्ड के साथ लिंक है। अगर आधार कार्ड के साथ लिंक होगा तब भी आप अपना uan number activate कर पाएंगे। और उसका ये फ़ायदा होगा कि जब भी आप विड्रॉल करेंगे तो उस टाइम पर भी आपका जो मोबाइल नंबर है जो आधार कार्ड के साथ लिंक्ड है उसके ऊपर ओटीपी आएगा, उसके बाद ही आप विड्रॉल कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। इसके बाद हमारे सामने एक मैसेज आता है, details to be entered below should be as per EPF record. ये कह रहा है कि EPF record के तहत ही हमें अपनी डिटेल्स को यहाँ पे फिल करना है। तो मैं कर चुका हूँ यहाँ पे। और उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर एक I agree, इससे पहले एक चेक मार्क है, इसको चेक मार्क कर देना है। उसके बाद validate OTP and activate uan, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक मैसेज आता है, यहाँ पे लिखा रहेगा your uan is activated, the password is sent to your registered mobile number. आपका uan number activate हो चुका है और पासवर्ड जो है वो आपके मोबाइल नंबर पर एसएमएस के थ्रू भेज दिया गया है। अब आपको uan portal के अंदर लॉगिन करना है। किस तरह से करना है आपको मैं बता देता हूँ। आपको जाना है गूगल पर और यहाँ पे लिखना है uan login, uan login और सर्च कर देना है। जो सबसे पहली वेबसाइट आती है आपको उसको क्लिक कर देना है, uan employees provident fund ये ऑर्गेनाइजेशन। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले डेस्कटॉप मोड कर लेना है अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं। और यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है, आप देख सकते हैं uan, आपको यहाँ पे uan number लिखना है और पासवर्ड में जो आपके मैसेज पर पासवर्ड आया उसको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद ये कैप्चा फिल करने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है।